नमस्कार, मैं खुर्शीद खान राजू और आप देख रहे हैं News Time Nation. अब वक्त हो चला है देश प्रदेश की कुछ खास खबरों का। दिल्ली चुनाव आयोग ने सोमवार को राज्यसभा की 56 सीटों के चुनाव का ऐलान कर दिया। 15 राज्यों की इन सभी सीटों पर 27 फरवरी को चुनाव होगा। गौरतलब है कि 13 राज्यों के 50 राज्यसभा कैंडिडेट की सदस्यता 2 अप्रैल को खत्म हो रही और 6 अन्य सीटों 3 अप्रैल से खाली होंगी। योगी सरकार ने सोमवार देर रात 19 आईएएस अधिकारियों के तबादले कर दिए। इसमें से 8 जिले के डीएम भी शामिल हैं। बता दें कि अमेठी, गाजियाबाद, अलीगढ़, फर्रुखाबाद, रामपुर, जौनपुर, पीलीभीत और कानपुर नगर के जिलाधिकारी बदले गए हैं। प्रदेश सरकार ने देर रात कई जिलों के डीएम को बदल दिया। श्रम विभाग में तैनात निशा आनंद बनी अमेठी की नई डीएम। फर्रुखाबाद के डीएम संजय कुमार सिंह प्रथम को रामपुर भेजा गया और रामपुर के डीएम रवि कुमार मंदार को जौनपुर का डीएम बनाया गया है। आपूर्ति विभाग ने राशन कार्डों के यूनिट के सत्यापन का नया तरीका निकाला। विभाग ने यूनिट की ई-केवाईसी कराने का निर्णय लिया है। इसके तहत कार्ड के प्रत्येक यूनिट को एक बार ई-पास मशीन में अंगूठा लगाना पड़ेगा। इसका समय विभाग की ओर से निर्धारित किया जाएगा। राशन कार्ड धारकों को कोई भी एक यूनिट ई-पास मशीन में अंगूठा लगाकर राशन प्राप्त कर सकता है। लखनऊ के बीकेटी में अस्ती रोड पर नायरा पेट्रोल पंप के सामने अवैध रूप से बनाए गए 42 रो हाउसों पर एलडीए ने बुलडोजर चलाकर ध्वस्त कर दिया है। सुल्तानपुर में पहले भुगतान फिर मतदान का नारा लगाते हुए जिलाधिकारी कृतिका ज्योत्सना के कार्यालय के सामने प्रदर्शन हुआ। अपर जिलाधिकारी वित्त एवं राजस्व कार्यालय की तरफ से चिटफंड कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई अवरुद्ध होने को मुद्दा बनाया गया। सुल्तानपुर में राष्ट्रपिता की पुण्यतिथि के दिन उन पर हुई अभद्र टिप्पणी के मामले में वादी वरुण मिश्रा का बयान दर्ज हुआ है, जिसकी अगली सुनवाई 17 फरवरी को होगी। सुल्तानपुर में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और अमर शहीद खुदीराम बोस की पुण्यतिथि पर आजाद समाज सेवा समिति का 28वां वार्षिकोत्सव मनाया गया, जिसकी अध्यक्षता समाजसेवी करतार केशव यादव करेंगे और कार्यक्रम में हजारों जरूरतमंदों को कंबल बांटा जाएगा। सुल्तानपुर में संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर के साथ डीएम कार्यालय के सामने अन्नदाताओं ने प्रदर्शन किया। आक्रोशित किसान बोले, ग्राम पंचायत सेक्रेटरी पैसे के बल पर कर रहे भ्रष्टाचार, अफसरों को खिला रहे हैं पैसा। सुल्तानपुर में बार बेंच के बीच समन्वय स्थापित करने को लेकर Vishwanath group of institute Kalan के प्रबंध निदेशक डॉक्टर वेद प्रकाश सिंह उर्फ राजू भैया ने खास बातचीत की। अमेठी के रामलखन यशोदा देवी इंटर कॉलेज रामपुर कुड़वा गौरीगंज में पुलिस की पाठशाला कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें पुलिस अधीक्षक ने विद्यालय की छात्र छात्राओं, उपस्थित शिक्षकों को मिशन शक्ति, नारी सुरक्षा, नारी सम्मान, नारी स्वावलंबन के तहत महिला सुरक्षा, अधिकार और आत्मरक्षा पर विशेष जोर देकर जागरूकता अभियान चलाया। अमेठी में उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान और जिला सेवायोजन कार्यालय के संयुक्त तत्वाधान में तिलोई विकास खंड के 7 राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान तिलोई में रोजगार मेले का आयोजन किया गया। अयोध्या में सैकड़ों की संख्या में मुस्लिम रामभक्त रामलला का दर्शन पूजन करने पहुंचे।
बहराइच में कानून और शांति व्यवस्था के तहत अपराध नियंत्रण और लोगों में सुरक्षा की भावना जागृत कराने के लिए पुलिस अधीक्षक के आदेश पर अपर पुलिस अधीक्षक नगर रामानंद कुशवाहा ने पुलिस फोर्स के साथ पैदल गश्त किया। लखीमपुर खीरी के ओयल में मौजूद जिला अस्पताल की तीसरी मंजिल पर चढ़कर युवती ने हंगामा काटा, जिसका वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि युवती ने डॉक्टरों पर अनदेखी और लापरवाही करने के आरोप लगाए हैं। फिलहाल मौके पर पहुंची पुलिस और अस्पताल के डॉक्टरों के समझाने पर युवती को छत से नीचे उतार लिया गया है। नैनीताल भवाली नगर पालिका मैदान में युवा एकता मंच द्वारा T10 cricket tournament का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में व्यापार मंडल अध्यक्ष नरेश पांडे मौजूद रहे। आपको हमारी खबरें कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इन खबरों को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक के जरिए हमसे जुड़े तो पेज को फॉलो करके लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
राहत सेवा संस्थान, सर्व मानव अधिकार, मानवता के लिए बढ़ते कदम में आप भी अपना सहयोग करें।
सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल News Time Nation और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और हाँ, खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।